आइए सुनते हैं लोक कथा तोता और राजा। मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। एक समय की बात है, किसी एक राज्य में हरिशंकर नाम का राजा राज्य करता था। उस राजा के तीन बेटे थे। उसकी ख्वाहिश थी कि वह अपना जो राजपाट है अपने किसी काबिल बेटे को सौंप दे, जो उसकी राजगद्दी संभालने योग्य हो। लेकिन वह इस बात को लेकर बड़ा संशय में था कि तीनों में से किसे वह अपना राजपाट सौंपे। एक दिन राजा को एक तरकीब सूझी। उसने उसी समय अपने तीनों बेटों को बुलवाया और कहा, बेटे, आज मैं तुम सबसे एक सवाल पूछता हूँ। अगर तुम लोगों के सामने एक गुनेगार खड़ा हो तो तुम में से कौन उसके साथ क्या करेगा? इस पर राजा के पहले बेटे ने कहा, पिताजी, हम उस अपराधी को सजाए मौत दे देंगे। तो दूसरे बेटे ने कहा, अरे पिताजी, गुनेगार को काल कोठरी में सड़ने के लिए डाल देंगे। जबकि तीसरे बेटे ने कहा, पिताजी, हमें उसे सजा देने से पहले इस बात की जाँच करनी चाहिए कि उसने सही में अपराध किया है या नहीं। इस बात पर राजा के तीसरे बेटे ने सभी को एक कहानी सुनाई। उसने कहा, एक राजा था जिसके पास एक बुद्धिमान तोता था। एक बार उस तोते ने महाराज से कहा, महाराज, हम मुझे अपने माता और पिताजी के पास जाना है। राजा ने उसकी बात नहीं मानी, लेकिन तोते ने हार नहीं मानी। वह लगातार महाराज से जिद करने लगा कि मुझे माता पिता के पास जाने दे। अंत में राजा ने तोते की बात मान ली और कहा, ठीक है, तुम अपने माता पिता से मिलकर आओ, लेकिन वहाँ ज़्यादा दिन नहीं रुकना। राजा ने तोते को केवल पाँच दिन की अनुमति दी और कहा, तुम पाँच दिन में अपने परिवार वालों से मिलकर लौट आना। इसके बाद तोता पाँच दिन के लिए अपने माता पिता के पास चला गया। छठे दिन जब वह राजा के पास लौट रहा था तो उसने सोचा कि क्यों ना वह महाराज के लिए कुछ उपहार ले ली और ये सोचकर वह पर्वत की ओर निकल पड़ा। दरअसल वह महाराज के लिए अमृत फल लेना चाहता था। वहाँ पहुँचते पहुँचते रात हो गई। तोते ने पर्वत पर पहुंचकर फल तो ले लिया, लेकिन रात हो जाने के कारण वह आगे नहीं बढ़ा और वहीं रुक गया।
उस रात जब तोता सो रहा था, तभी एक सांप वहाँ आया और उसने राजा के लिए लिए गए अमृत फल को खा लिया। सांप ने फल को खाया और इस कारण उस फल में जहर फैल गया था। हालाँकि तोते को इस बात की भनक तक नहीं थी। अगली सुबह जब वह जगा तो फल लेकर महल की ओर चल पड़ा। और जब वह महल पहुँचा तो खुशी खुशी सीधे राजा के पास गया और कहा, महाराज, मैं आपके लिए ये अमृत फल लेकर आया हूँ। आप इसे खाएँगे तो सदा के लिए अमर हो जाएँगे। ये सुनकर राजा काफ़ी प्रसन्न हुए। उन्होंने तुरंत उस अमृत फल को खाने के लिए मांगा। इस पर एक मंत्री ने कहा, जरा रुकिए महाराज, आप इस फल को बिना जाँच किए कैसे खा सकते हैं? एक बार देख तो लीजिए कि तोता द्वारा लाया गया ये अमृत फल सही है या नहीं। राजा उस मंत्री की बात से सहमत हुआ और कहा, ठीक है, तुरंत इस फल को एक कुत्ते को खिलाया जाए। भाई राजा का आदेश पाकर सैनिक ने फल का एक टुकड़ा कुत्ते को खिलाया। फल खाते ही कुत्ते की मौत हो गई और ये देखकर राजा गुस्से से आग बबूला हो गया। उसने क्रोध में आकर तलवार से तोते के सिर को काट दिया, साथ ही फल को फेंकवा दिया। कुछ साल बाद ठीक उसी स्थान पर एक पौधा निकल आया। ये देखकर राजा को लगा कि ये उसी जहरीले फल का पौधा है तो उसने सभी को आदेश दिया कि उस पेड़ का फल कोई नहीं खाएगा। कुछ दिन बाद एक वृद्ध व्यक्ति उस पेड़ के नीचे आराम करने के लिए रुका। उसे भूख भी काफ़ी ज़ोर से लगी थी। उसने उसी पेड़ से फल तोड़ा और खाने लगा। फल खाने के बाद वह बूढ़ा व्यक्ति एकदम से जवान हो गया और राजा ने जब यह देखा तो वह आश्चर्यचकित रह गया। उसे समझ आ गया कि वह फल जहरीला नहीं था। उससे बहुत बड़ी गलती हो गई। उसने बिना सच्चाई जाने तोते को मार दिया। इसे लेकर उसे काफ़ी पछतावा भी हुआ, लेकिन कर क्या सकता था। और वह इसके लिए वह अपने आप को मन ही मन कोसने लगा। इधर तीसरे राजकुमार की कहानी खत्म होने के बाद राजा हरिशंकर ने उसे ही अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। इसके बाद राज्य में जश्न मनाया गया। समाप्त।